नमस्कार, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। सरकार का स्पेशल आदेश आया है प्रवासी मजदूरों के लिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका एक लाइक, एक कमेंट हमारे मनोबल को काफ़ी बढ़ाता है। हम गरीब समाज, मजदूरों के लिए बहुत बढ़ चढ़ कर आगे आते हैं और इनके मुद्दे को उठाते हैं। शायद आपको पता नहीं होगा आपके कमेंट ने क्या-क्या कमाल किया है, आपके लाइक ने क्या-क्या कमाल किया है। अररिया के जो कृषि पदाधिकारी थे उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई। हसुआ के जो बीजेपी विधायक अनिल सिंह के जो सिक्योरिटी में लगे हुए पुलिस वाले थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया, उनको भी सस्पेंड किया गया। कहने का तात्पर्य यह है कि आप गरीबों के साथ हैं, आप मजदूरों के साथ हैं। आप जब लाइक और कमेंट करते हैं वो प्रभाव डालती है। और मैं आपको बताऊं कि जो हमारा ये लॉकडाउन शुरू हुआ था वह 24 तारीख को अनाउंसमेंट किया गया था देश के प्रधानमंत्री जी के द्वारा, और 24 तारीख किसी भी महीना का आखिरी सप्ताह होता है और आखिरी सप्ताह में यानी 5-6 दिन के बाद अगर यह लॉकडाउन अनाउंसमेंट होती तो जितने भी कामगार थे, मजदूर थे, छोटे कर्मचारी थे, सबको वेतन मिल जाता। कम से कम एक महीना वो आराम से खा सकते थे। परंतु जैसे ही लॉकडाउन हुआ, कुछ देश के गद्दार फैक्ट्री वाले, कंपनी वाले ने क्या किया, इन मजदूरों को, इन कर्मचारियों का वेतन ही नहीं दिया। सच यही है, यही रिपोर्ट आ रही है। और सरकार ने भी फैसला ले लिया है कि वेतन ही नहीं, सूद समेत उससे वेतन ले लूंगा और मजदूरों को दिलवाऊंगा, कर्मचारियों को दिलवाऊंगा। जो ऐसा नहीं करेगा कंपनी भी बंद होगी और वो जेल भी जाएंगे, क्योंकि उन्होंने प्रवासी मजदूरों को, कर्मचारियों को रुलाया है। देश के प्रधानमंत्री हर स्तर पर चाहते हैं किसी तरह ये स्थिति संभल जाए। उन्होंने गांव के प्रधान से आज बात किया, हर प्रधान से बात किया, और जो हम मुद्दा उठाते हैं लगता है देश के प्रधानमंत्री जी भी वो देखते हैं। बिल्कुल उसी से संबंधित उन्होंने सवाल किया कि पहले गांव में 100 पैसे जब भेजे जाते थे तो 15 पैसे पहुंचते थे। उन्होंने कई प्रधानों से ये सवाल किया कि अब कितने पैसे पहुंच रहे हैं। लेकिन इस देश में जो है मीर जाफर और जयचंद की कमी नहीं है। सारे प्रधान कहने लग गए कि बिल्कुल सौ के सौ परसेंट पहुंचते हैं। आप हमें कमेंट करके बताइए क्या यह सच है? जो मेरी रिपोर्टिंग है, जब मैं गांव में घुसता हूं, बारह हजार रुपये शौचालय योजना में दो हजार रुपये विकास मित्र लेता है, गांव का मुखिया और प्रधान लेता है, तब जाके आपको बारह हजार रुपये आपके अकाउंट में आता है, सीधे आपके घर पर पहुंच जाता है। सुबह सुबह दो हजार दे दीजिए, आपके अकाउंट में आ गया है। अगर मैं सच हूं तो आप जरूर लाइक कीजिए और आप हमें कमेंट करके बताइए कि गांव का प्रधान देश के प्रधानमंत्री को यह कह रहे हैं कि सौ के सौ परसेंट पैसे पहुंचते हैं। मैं देश के प्रधानमंत्री जी से आग्रह करना चाहता हूं, अगर आप बिल्कुल सच में इन गरीबों के साथ हैं तो आप गांव के जो प्रधान से आपने बात किया, कभी अपना ये कैमरा टीम उन मजदूरों के पास भी फोकस कर दें जो मजदूर फंसे हुए हैं, एक एक कमरे में कई दिनों के भूखे हैं, किसी तरह से उनके पास एक पैकेट पहुंचती है, चार मजदूर टूट पड़ते हैं। पूरियां उसमें चार पांच ही होती है, एक एक पूरी खाते हैं, पानी पी लेते हैं, लेकिन कब तक ये कुपोषण के शिकार हो जाएंगे, धीरे धीरे ये मर जाएंगे। मैं आपसे बता रहा हूं, अगर देश के प्रधानमंत्री इन मजदूरों के तरफ कैमरा फोकस करें और उनसे इतना कह दे कि मजदूर भाइयों, आप जहां रह रहे हो वहीं रुको और आप अपना बैंक अकाउंट नंबर हमारे इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे फ्लैश कर दो, हम आपके अकाउंट में दो दो हजार रुपये डाल देते हैं। सब मजदूर खुश हो जाएगा, सबको खुद आटा चावल खरीदेगा, रोटी खा लेगा, दस दिन और सही। लेकिन ऐसा ना करके ये गांव के प्रधान से पूछते हैं, यानी चोर को चौकीदारी दे देना। आप उस चोर से पूछते हैं कि कितनी चोरियां हुई तो क्या बताएगा। जो गांव के प्रधान होते हैं, जो सरपंच होते हैं, एक बकरी चोरी का केस को गांव में ही खत्म कर देते हैं, थाने तक जाने ही नहीं देते, पांच पांच हजार रुपये में फैसला करवा देते हैं। ये इनका कमाई का धंधा है। ये बिचौलियों का काम करते हैं गांव के प्रधान, मुखिया, सरपंच। और मैं सच कह रहा हूं क्योंकि मैं रिपोर्टिंग में कर भी सच्चाई आपके सामने लेके आता हूं। बहुत सारे जगह पैकेट सही में बट रहे हैं, लेकिन मजदूरों के पास पूरे नहीं पहुंच रहे हैं। चावल मिलता तो गेहूं नहीं, गेहूं चावल अगर मिल जाए तो सब्जी के लिए परेशान है, मसाले के लिए परेशान है, साबुन नहीं मिल पाता। दो गज की दूरी बनाना अच्छी बात है, लेकिन उस दो गज की दूरी बनाकर रोटी तो मिलनी चाहिए। देश के मजदूर परेशान हैं, आपकी सारी शर्तें मानेंगे। देश के प्रधान से मैं आग्रह कर रहा हूं कि आप गांव के प्रधान से नहीं, गांव के मजदूर के मोहल्ले में कैमरा लगाकर एक बार बात कर लीजिए, इनकी जरूरत की सारी चीजें इन्हें मिल जाए। लॉकडाउन पंद्रह दिन और भी बढ़ा देंगे तो चल जाएगा, सब के सब भूखे हैं, शांत हो जाएंगे।
सच्चाई देश के प्रधानमंत्री तक नहीं पहुंच पाती। दो बातें हो सकती, या तो देश के प्रधानमंत्री उन प्रधानों से बात करते हैं जो बीजेपी के सपोर्टर हैं, जिनके पास बीजेपी कार्यकर्ता पहुंचते हैं और उन्हीं प्रधानों से बात कराते हैं जो बिल्कुल उनके हाँ में हाँ मिलाए बात करें, अथवा कहीं न कहीं से कमी है, क्योंकि जो रिपोर्टिंग के दौरान सच्चाई आती है वह सच्चाई टीवी पे नहीं दिखाई जाती। देश के प्रधानमंत्री वे सवाल करते हैं जो सवाल हम रोज उठाते हैं, परंतु सामने से जो जवाब आता है वो जवाब सही नहीं आता। गांव के प्रधान अगर लुटेरा है, राशन में धांधली कर रहा है, वो कैसे बोलेगा कि जनाब हम खूब लूट रहे हैं, इन मजदूरों को भूखा मार रहे हैं, कैसे बोलेगा? देश के प्रधान को यानी प्रधानमंत्री जी को इन मजदूरों से एक बार रूबरू होना चाहिए और इनसे पूछना चाहिए कि कर्नाटका में, बेंगलोर में, जो आप गुजरात में, बाकी जगह जो फंसे हुए हो, आपको क्या परेशानी है? कोई बैंक अकाउंट नंबर है? अगर आप 50-60 मजदूर फंसे हुए हो, किसी एक का बैंक अकाउंट दे दो और संख्या बता दो, उसके हिसाब से आपको पैसे डाल देता हूं, आप राशन खरीद कर ले आना। ऐसा इनको करना चाहिए, पूरा देश का मजदूर खुश हो जाएगा। आप बने रहिए बिहारी सुल्तान चैनल के साथ, हम आपके मुद्दे उठाते रहेंगे, आपके सामने सच लाते रहेंगे और आप हमें एक लाइक, एक कमेंट जरूर कर दिया कीजिए ताकि हम दोबारा एक अच्छी वीडियो लेकर आ पाऊं आपके सामने। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।